दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं kerala gramin bank में आप zero balance का एक saving account घर बैठे कैसे open कर सकते हैं, जिसमें आपको आधार OTP का जरूरत नहीं पड़ेगा। आप बिना आधार OTP के बैंक account open कर सकते हैं, जिसमें आपके आधार OTP का जरूरत नहीं पड़ेगा। आप बिना आधार OTP के बैंक account open कर सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों आपको account number, IFSC code, customer ID सब कुछ इसमें मिल जाता है। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा kerala gramin bank में ऑनलाइन account open करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और क्या एलिजिबिलिटी रहेगा और कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करके account open कर सकते हैं। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है, digi KGB information and selfie app, जिसका लोगो कुछ इस तरह का दिखाई देता है, या फिर पर्टिकुलर इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद इसे आप ओपन कर लेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर थोड़ा टाइम लोडिंग होता है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आपके पास पहले से अकाउंट है तो आप ऑलरेडी have an account पर क्लिक करेंगे। अगर आप नया अकाउंट खोलना चाहते हैं तो ओपन एंड न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पर डॉक्यूमेंट बताया गया है कि आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड मैंडेटरी है, आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए तभी आप account open कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ओपन एन अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर OTP भेजा जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है। अगर OTP नहीं आता है तो आप रिसेंड OTP पर क्लिक करके दोबारा OTP मंगा सकते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू करते हैं तो आपके सामने इस तरह का स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा, इसको आपको अलाउ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी है, जिसके लिए यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना आधार नंबर डालना है और यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा। यहाँ पर आपको अपना एक सेल्फी फोटो लेना है, जिसके लिए आप यहाँ कैमरा वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कुछ परमिशन मांगेगा, आप अलाउ कर देंगे। उसके बाद आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सेल्फी फोटो क्लिक करनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो ये आपका फोटो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है फ्रंट साइड ऑफ आधार। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का फ्रंट साइड का फोटो अपलोड करना है, जिसके लिए आप कैमरा वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपको अपना आधार कार्ड रखकर उसका फोटो क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने एक नया स्क्रीन आ जाएगा। अब यहाँ पर बोला जा रहा है बैक साइड ऑफ आधार। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का बैक साइड का फोटो अपलोड करना है, सेम उसी तरह आप। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है front side of PAN card. यहाँ पर आपको अपने फ्रंट साइड का पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना है। उसके बाद कंटिन्यू कर लेना है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है scan QR code of your Aadhaar. यहाँ पर अपने आधार कार्ड का आपको क्यूआर कोड स्कैन करना होगा।
अगर आपका क्यूआर कोड स्कैन नहीं हो पाता है तो आप स्किप करेंगे। उसके बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पर मैनुअली फिल करनी पड़ेगी। अगर आपका क्यूआर कोड स्कैन कर लेता है तो ये ऑटोमेटिक आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो आधार कार्ड में आपका रहेगा पर्सनल डिटेल वही मैच कर लेगा और यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। अगर क्यूआर कोड स्कैन नहीं कर पाता है तो यहाँ पर आपको मैनुअली फिल करना होगा। जैसे यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना नाम डालना है, अपने फादर का नाम डालेंगे, अपने मदर का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ चूज करना है, जिसके लिए यहाँ पर आपको कैलेंडर मिल जाएगा। उसके बाद आपके सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको ईयर मिल जाएगा, यहाँ से आप अपना ईयर चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके मंथ चूज कर लेना है। उसके बाद अब यहाँ पर आपको डेट चूज कर लेना है और उसके बाद ओके कर देना है और उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट चूज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे ही दोस्तों आप डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो सारी डिस्ट्रिक्ट शो हो जाएगी जहाँ पर इनकी ब्रांचेस रहेंगी। तो जिस भी ब्रांच में आप अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं उस ब्रांच को आपको चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस मिल जाएगा, यहाँ पर आपको लोकल पोस्ट ऑफिस चूज कर लेना है और यहाँ पर आपको एड्रेस फिल करना है। यहाँ पर दो लाइन आपको मिल जाएगा, एक एड्रेस का हाउस नंबर वगैरह का और उसके बाद आपको अदर डिटेल का। तो यहाँ पर आप एड्रेस फिल करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे कंटिन्यू कर लेंगे तो नया स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर आपको जेंडर चूज करना है, मेल है फीमेल है या फिर आप ट्रांसजेंडर हैं, जो भी रहेंगे चूज कर लेंगे। उसके बाद आपको रिलीजियस चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉस्ट चूज करना है। आप जनरल हैं तो अदर चूज करेंगे, ओबीसी एसटी एससी हैं तो यहाँ पर आप ओबीसी एसटी एससी चूज कर लेंगे। उसके बाद ऑक्यूपेशन चूज करना है कि आप क्या करते हैं। अगर स्टूडेंट हैं तो आप स्टूडेंट चूज कर लेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड चूज कर लेंगे। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो नया स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना एनुअल इनकम डालना है, जितना भी आपका एनुअल इनकम रहेगा डाल देंगे। आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन चूज करना है कि आपका एजुकेशन कितना है, मटेरियल स्टेटस चूज कर लेंगे, आप सिंगल हैं या फिर मैरिड। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं या फिर नहीं। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हैं तो इसे आप बाद में भी बैंक के थ्रू ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ तो यहाँ पर हम यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नॉमिनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको नॉमिनी का नाम डालना है। उसके बाद नॉमिनी के साथ आपका रिलेशनशिप डालना है कि नॉमिनी के साथ आपका रिलेशनशिप क्या है। उसके बाद आपको नीचे आना है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि नॉमिनी का एड्रेस और आपका एड्रेस सेम है तो यस करेंगे, अगर एड्रेस सेम नहीं है तो आप नो करेंगे। तो यहाँ पर हमारा एड्रेस सेम है तो कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ब्रांच चूज करनी है, तो यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगी, ब्रांच चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ब्रांच का नाम मिल जाएगा, कोई भी एक ब्रांच चूज करेंगे। उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आपको वार्निंग दिया जा रहा है, you can not modify data after pressing okay. अब यहाँ पर दोस्तों बोला जा रहा है कि आप जो भी डाटा यहाँ पर फिल किए हैं अगर वो गलत है तो आप दोबारा से उसको फिल कर सकते हैं। अगर आप इन्हें एक बार ओके कर दिया तो उसको आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, उसे आप चेंज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको थैंक यू बोला जाएगा और आपका अकाउंट क्रिएट हो रहा है। तो यहाँ पर आपको एक से दो मिनट का वेट करना है।
जब तक कि आपका अकाउंट क्रिएट हो रहा है। आपको बैक या फिर रिफ्रेश बटन नहीं प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा। सबसे ऊपर आपका नाम लिखा रहेगा, यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर दे दिया जाएगा, यहाँ पर आपकी कस्टमर आईडी रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको रेफरेंस नंबर मिल गया है, नीचे आपको आईएफएससी कोड मिल गया है और यहाँ पर ब्रांच का आपको डिटेल मिल जाएगा। आपके ब्रांच का नाम रहेगा, ब्रांच का आपका फ़ोन नंबर दिया रहेगा और यहाँ पर ब्रांच का ईमेल आईडी। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर दिया जाता है। इस रेफरेंस नंबर को आपको लेकर जाना है ब्रांच में और यहाँ पर इस अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों जब तक आप इस अकाउंट को वेरीफाई नहीं करवाते हैं तब तक आपके अकाउंट का लिमिट दस हज़ार रहेगा और एक महीने के अंदर आप वेरीफाई नहीं करवाते हैं तो आपका अकाउंट भी क्लोज कर दिया जाता है। उसके बाद अगर इस रिसिप्ट को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कुछ परमिशन मांगेगा, आपको अलाउ कर लेना है और इसे जहाँ भी आप सेव करना चाहते हैं इसे आप सेव कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें कुछ मैसेज आया है, उसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें जो मैसेज आया है उसके बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्लीज़ विजिट अवर, आपका ब्रांच का नाम रहेगा, आपको अपने ब्रांच पर विजिट करना है, अपने Aadhaar card, original Aadhaar card और पैन कार्ड लेकर जाना है। और यहाँ पर दस हज़ार लिमिट बताया जा रहा है। अगर आप ब्रांच पर विजिट नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट क्लोज कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपको ब्रांच का मोबाइल नंबर भी मिल जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप kerala gramin bank में एक zero balance का saving account open कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।